कल के कारकम के पश्चात आप क्या उपिंगिन रखते हैं कि समाज में क्या चल रहा है राजनीतिक रूप से देखिए वाता वरण में राम की जो सकती है वो दिखाई पड़ रही है इसमें कोई सक नहीं कि जब इसमें एक योजना बनाई कि हम रोज 20,000 लोगों को दर्शन कराएंगे राम का लेकिन आज तीन लाख से जादा लोग चार वे तक दर्शन कर चुके थे लाखों लोग पिजार में खड़े हैं तो जो योजनाए थी वो अपने आप धरी रहे गई इसका मतलत यह है कि लोग सभावी प्रूप से राम के मंदिर में दर्शन करने के लिए आ रहे हैं और उत्ताहित हैं सियासत के हिसाब से ये एक डीजेपी को बहुत लाबदायक सिती में पहुंचाता है और इतने बड़े राम मंदिर के उत्गाटन से लेकर और आज भीड के कंट्रोल करने के लिए भी पूरी सरकार इस जाड़े में भी पसीना बहा रहे हैं मुख्यमंत्री के प्रमुख सच्यू संजेप रसाथ से लेकर इस्पेसल डीजी और पूरे उत्तर प्रदेश की पूलिस फोर्स बहुत बड़ी संक्या में अभी अजोद्या में लगी हुई है जो पिछले कई रातों से जंग रहे थे अभी उनके लिए बड़ी चुनावत मंदिर बनाकर बीजेपी ने एक संदेश भी दिया है वो यह संदेश कि हमारी कई पीड़ियां कुर्बान हो गई कई सरकारे कुर्बान हो गई लेकिन हमने अपने संकल्प को नहीं छोड़ा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे संक्सोगंद राम की खाते हैं मंदिर वहीं बनाएंगे यह बहुत सारे नारे उस समय चलते थे वो नारे अब पूरे हुए लेकिन यह जो भगवान राम की मूर्थी लगी है यह मूर्थी बहुत काली है लोग यह कह रहें कि राम बहुत सुंदर पूरुस के तौर पर हमने आज तक उनको तस्वीरों में देखा है राम एक आदर पूरुस के तौर पर स्मार्ट लंबे चोड़े हैं कि गोरे होने चाहिए थी मूर्थी हम लोगों ने ऐसे राम को हमेशा कलपना में देखा तस्वीरों में देखा यह जो मूर्थी बनी यह काले पत्थर की बनी बाल रूप में है भगवान लेकिन मूर्थी अगर थोड़ी गोरी कर देते भाजपावाले तो इनका क्या चला जाता कोई बुरा ही नहीं थी ऐसा लगता है कि दचिल भारत से यह मूर्थी प्रेरित है जैसे बहुत सारी मूर्थिया वहाँ पर हैं लेकिन राम पूरी दुनिया के देवता है खाली दचिल भारत के नही उत्तर में उनकी पहचान है तो यह बात थोड़ी सी एक मन में थी कई सारे तो यह कुर्बानी जो दी गई थी अब उसको मूर्थ रूप देकर भाता भोनाएगी तो ही छोड़ेगी तो नहीं क्योंकि राम मंदिर के लिए अंदोलन चलाया अधवानी ने जोगी ने अकल न सत्रा सत्रा किलो मीटर की लंबी भीड चली लोग घरों से पूरी सब्जी बना बना कर कार्शेयों को देते रहे तमाम बलिदान हुआ तमाम सारी पीडियों ने इसको अपनी आखों से देखा वो गुजर गई कि राम मंदिर की आस में 25-45 साल मुकत्मा चला सजा हुई कल्य लोगों को तमाम सारे लोग चले गए लेकिन अब टेंट से निकल कर अपने भव मंदिर में आ गए हैं दिराज रहे हैं और मुगर काल की एक जो अतीज की जो का जाए जो लूट हुई थी जो हिंदूत पर जो जो जिसको लेकर राज तक अंडोलन चलता रहा उसको मिटा कर उसी तिहास को अब भाजपान एक नए तिहास बनाया है बोदी के नेटित्व में दोजार चोबिस का चुनाओं करीब है तो भाजपार तो हमेशा जबजब संकज में उसने राम से मदद मांगी राम का सहारा लिया और अब इस बार राम मंदिर उनका सबसे बड़ा सहारा बनेगा इस चुनाओं में मोगी अपने तीसरी पारी खेलने के लिए भक्ति रस में डूबे हैं सिंगासन सप्ता की और जाने वाले हर पूजा पाश मंदिर में उनका विश्वास है तो सुभाविक है कि इस राम मंदिर में बीजेपी को बड़ी ताकत और संजीवनी प्रदान की है नारतिय समाज में राम सर्वोच देवता हैं और उनकी सर्वोच ताया आदर्श पूरुस के रूप में है जो हर वेक्ति को कुछ न कुछ प्रेरित करती है चाहे वह बच्चा हो या वह पूरुस हो या वह बुजुर्ग हो जाए राम के मर्यादा और उनके चरित हर अच्छा अगर अभी को काफी बढ़त पिलेगी इस समय तो भाजपा ने पूरे महलों में लोड़ी स्पीकर लगा कर बैनर लगा कर पूरा हलुआ परसाथ पूरी तो मिले बढ़त पर तो हई है वो और उत्तर प्रदेश तो भाजपा के बड़ा गढ़ बन चुका है आसान नहीं है यहां पर बी इंडिया गडवनधन में आ जाए इंडिया गडवनधन पता लगा जबी पर अगया गार यह तो मायवति को किया होगा जाव यह भी बड़ी इस्थितिया है जी कर्क्लूट करें विरिंजी हिंदुस्तान में कल दिवाली मनाई गई दुनिया में मनाई गई आखिर इसमें पिछले समाज के हैं लेकिन एक प्रधान मंत्री के तोर पर उन्होंने कल राम की प्रानप्रतिष्ठा की OBC समाज को भी उन्होंने एक गौर्वानवित होने का मौका दिया ब्रजेजी राम में वो ताकत है कि अगर कोई मुसल्मान, मुल्ला, मौल्वी आप देखते होंगे बजारों में भी समान व्यस्ताथ कहता है कि ये राम बार दवा है अल्ला बार नहीं कहता है राम बार नाम से बेची जाती है तो राम की महिमा हर धर्म और समाज में है और वहाँ पर राम सबका काम चला रहे है ये भी एक बहुत बड़ी बात है अभी कपूरी ठाकुर को भादरस्न देने का ऐलान किया है बीजेपी सरकार ने बिहार के वो बहुत बड़े युक पूरुस माने जाते हैं महापूरुस है नितिस कुमार के पारा बदलने की चर्चाएं चलती रहती है जैंके उधरी ने खीर नहीं खाई पता नहीं नितिस कुमार क्या खा ले तो अभी सी समाज को भी एक बड़ी रेखा उन्होंने कीची आज मोजी ने और एक सद्रेश दिया नहीं रहर राम की महिमा पर चार लाइन सुनिएगा कि राम किसके लिए क्या क्या है जब जब घिरे अंधेरे गहरे हमने तुम्हें पुकारा राम एक तुम्हारे होने भर से जग भर में उजियारा राम धंद अलत की यह ताकत की जिन पर लंका है उनके होंगे लाज सहारे और दुख्यों का बत एक सहारा सिर्फ तुम्हाराम बहुत शुक्रिया विरेंजी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद राज बिरेंजी के आडियो में कुछ प्राब्लम चल रही थी हम इसको ठीक भी आगे कराएंगे